गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज हम सेकंड क्लास का इंग्लिश की बुक में से जो चैप्टर नंबर फोर है लेट्स ऑल प्ले ये करने जा रहे हैं। बेटा, ये जो चैप्टर है, ये गेम पे आधारित है। जैसे कि आप लोग जब छुट्टी होती है या आपको रिसेस पीरियड में जब मौका मिलता है या आप जब घर पे होते हो और आप अपना होमवर्क कंप्लीट करने के बाद जब अपने साथियों के साथ, अपने पड़ोस के बच्चों के साथ खेलने के लिए जाते हो तो आप कई तरह के खेल खेलते हो, कई तरह के गेम आप खेल खेलते हो। तो ये जो चैप्टर है, ये इसी चीज़ पे बेस है कि आप लोग कौन कौन से टाइप के खेल खेलते हो। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा chapter let's all play. Let's all play means क्या होता है? आओ हम सारे मिलकर खेलें। लेट्स ऑल प्ले, हम सब मिलकर खेलें। अब देखिए, दो पिक्चर हैं आपके पास, दोनों पिक्चर्स में कुछ लड़कियां हैं और ये कोई गेम खेल रही हैं। जैसे ये गेम खेल रही हैं लड़कियां, तो इस गेम को आपने देखा होगा और आप खेलते भी होंगे, तो आपको बताना है कि ये कौन सा गेम है। नीचे वाली पिक्चर में भी कुछ लड़कियां गेम खेल रही हैं और ये भी आप खेलते होंगे। तो बच्चा ये आपने देख करके कि कौन सा गेम ये खेल रही है, ये आपने बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का लेसन हमारा जो हमने रीड करना है। सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस चैप्टर के अंदर चार बच्चे हैं, एक हर्षित है, एक प्रिया है, एक अलू अली है, सॉरी एक अली है और एक राजू है। और ये चारों बच्चे आपस में डिस्कस कर रहे हैं कि हमें कैसे खेलना है। चलिए स्टार्ट करते हैं रीड करना चैप्टर। हम यहाँ से स्टार्ट करें। हर्षित, शुरुआत में हमारे पास हर्षित आता है। हर्षित क्या कहता है? हर्षित काम काम कम, वो सबको बुला रहा है, आओ आओ आओ। एवरीबडी, एवरीबडी मतलब क्या होता है? सारे। वो सबको कह रहा है कि आओ आओ आओ। Let's all, let's all go out, आओ हम सारे बाहर चलें। एंड और प्ले सम गेम्स, और कुछ खेल खेलें। प्ले का मतलब होता है खेलना और सम का मतलब होता है कुछ और गेम्स का मतलब होता है खेल। तो वो सभी बच्चों को बुला रहा है। सभी बच्चों का मतलब एवरीबडी, एवरीबडी का मतलब क्या होता है? सारे। सारे बच्चों को बुला रहा है कि आओ हम बाहर चलें और कुछ खेल खेलें। देखिए अब बच्चे जो क्या काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। ये आ गया हर्षित और हर्षित सब बच्चों को बुला रहा है। अब देखिए आगे क्या होता है, सारे बच्चे एक जगह इकट्ठे हो गए। इकट्ठा होने के बाद अब प्रिया क्या कहती है, प्रिया एक लड़की है, वो क्या कहती है, लुक देखो, we can play kho kho, हम खो खो खेल सकते हैं, कबड्डी कबड्डी खेल सकते हैं और पिट्ठू या फिर पिट्ठू भी खेल सकते हैं। प्रिया कहती है देखो हम लोग खो खो, कबड्डी और पिट्ठू खेल सकते हैं। अब अली, अली एक लड़का है, वो क्या कहता है, अली We can play pittu. Ali कहता है कि हम पिट्ठू खेल सकते हैं। I have a new ball. वो बोलता है कि मेरे पास एक नई बॉल है। हर्षित हर्षित क्या कहता है? ओके चलो ठीक है, लेट्स प्ले पिट्ठू। चलो पिट्ठू खेलते हैं। लेट्स का मतलब चलिए, प्ले का मतलब खेलते हैं और पिट्ठू का मतलब पिट्ठू। We will, ये वर्ड जो है ये ये इसमें से डब्ल्यू और आई नहीं है, ये एब्रीविएशन में लिखा हुआ है। इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं विल, तो हम इसको ऐसे बोलेंगे we will make two groups. Two का मतलब आपको पता है, टू का मतलब आपको पता है टू ग्रुप्स। ग्रुप्स का मतलब होता है समूह। हम दो ग्रुप बनाएंगे, हम दो ग्रुप बनाएंगे। चलिए अगले पेज पे देखते हैं क्या होता है। अब प्रिया, प्रिया की बारी है। प्रिया क्या कहती है? Raju you come and join us. Priya Raju को कहती है तुम आओ और हमारे साथ मिल कर के खेलो। ज्वाइन का मतलब होता है मिलना। आओ और हमारे साथ मिल कर के खेलो। राजू, राजू क्या कहता है? ऑल राइट, ठीक है। I will join your group, I will join your group. ठीक है, मैं तुम्हारा ग्रुप ज्वाइन करूंगा, मैं तुम्हारे साथ मिलकर तुम्हारे समूह में खेलूंगा। ऑल, ऑल का मतलब क्या है कि सारे। अब सारे बच्चे इकट्ठे हो गए। हुर्रा, लेट्स स्टार्ट. हुर्रा कब बोलते हैं हम? जब हम बहुत खुश होते हैं, जब हमारे मन में बहुत खुशी उमड़ रही होती है तो हम क्या बोलते हैं? हुर्रा, हुर्रा, लेट्स स्टार्ट. चलिए शुरू करते हैं। It will be a great fun, it will be a great fun. Fun का मतलब होता है मज़ा, ग्रेट का मतलब होएगा यहाँ पर बहुत, बहुत मज़ा आएगा। अब देखिए बच्चे अब पिट्ठू गेम खेलने जा रहे हैं। देखिए कैसे खेलते हैं, आप लोगों ने भी खेला होगा। यहाँ पर ये बॉल को इसके साथ टकराएगा, ये बॉल ऐसे फेंकेगा और इससे लगेगी, और बाकी बच्चे फिर उस बॉल को पकड़ करके किसी एक बच्चे के पीछे दौड़ेंगे। चलिए अब देखिए ये सारा जो आपका पिट्ठू का गेम है ये इन पिक्चर्स में आपको दिख रहा है, इसको आप ध्यान से देख लेना। अब इसके कुछ वर्ड्स मीनिंग हैं जो मैंने आपको पढ़ाते हुए ही बता दिए हैं, बाकी आप देख लें एक बार फिर दोबारा। एवरीबडी मतलब क्या होता है? हर व्यक्ति या प्रत्येक व्यक्ति, हर कोई। सम का मतलब होता है कुछ, games खेल, ज्वाइन शामिल होना, ग्रुप्स समूह, फन मज़ा। चलिए अब इससे रिलेटेड कुछ ट्रू एंड फॉल्स हैं। हमारे को एक एक्टिविटी दे रखी है यहाँ पर, और इस एक्टिविटी में आप लोगों को कुछ true and false true and false का मतलब क्या है कि आपने जो चीज़ें पढ़ी हैं, अगर आपने उनको सही से पढ़ा है तो आपको ये पता लग जाएगा कि ये बात सही है, यानी कि ट्रू है, या फिर गलत है, यानी कि फॉल्स है। तो आपने सेंटेंस पढ़ के और इनमें जो ट्रू एंड फॉल्स है वो आपने इस तरीके से लगाने हैं। अगर ट्रू है, करेक्ट है तो ऐसे, और इनकरेक्ट है तो ऐसे। देखिए अब Harshit is calling everybody, Harshit सबको बुला रहा है। हर्षित is calling, calling का मतलब बुला रहा है, एवरीबडी का मतलब प्रत्येक को, सभी को, हर बच्चे को बुला रहा है। तो ये बात सही है या गलत है, करेक्ट है या इनकरेक्ट है? करेक्ट है। तो हम यहाँ पर क्या लगाएंगे, टिक का मार्क, ऐसे टिक कर देंगे क्योंकि वो सभी बच्चों को बुला रहा है। अगला सेंटेंस देखिए, Ali has an old ball. नहीं, अली के पास क्या है, अली के पास न्यू बॉल है, और ओल्ड का अपोजिट क्या होता है, न्यू। तो अली के पास तो न्यू बॉल है, और जब अली के पास न्यू बॉल है तो ये सेंटेंस इनकरेक्ट है, तो यहाँ हम क्या लगाएंगे, क्रॉस। उसके बाद everybody decided to play kho kho. नहीं, सभी बच्चे क्या खेलने के लिए बोलते हैं, सारे बच्चे क्या डिसाइड करते हैं कि हम पिट्ठू खेलेंगे, और इसमें क्या कहा है, खो खो। अगर खो खो खेल रहे हैं वो, तो इसका मतलब है कि हम गलत सेंटेंस यूज कर रहे हैं, वो पिट्ठू खेल रहे हैं। तो यहाँ पर भी हम क्या लगाएंगे, इनकरेक्ट यानी क्रॉस। आप देखिए अगला sentence, Priya asks Raju to go for a picnic. Priya Raju को किस चीज़ के लिए कहती है, वो कहती है come and join us. Priya Raju को क्या बोलती है, कम एंड जॉइन अस। वो कहती है कि आओ और हमारे साथ मिलकर के खेलो। लेकिन इस सेंटेंस में क्या कह रही है कि प्रिया कहती है राजू को कि आओ पिकनिक के लिए चलें, जो कि इनकरेक्ट है। पिकनिक के लिए नहीं कह रही है वो, वो कह रही है हमारे साथ मिलकर के खेलो। तो इसलिए हम यहाँ पर भी क्या करेंगे, cross. All children are happy. अरे सभी बच्चे जब खेलते हैं, ये तो बहुत स्वाभाविक है कि जब हम खेलने के लिए जाएंगे, हमें खेलने का मौका मिलेगा। जब हम क्लास से बाहर जाएंगे तो हमें खेलने के लिए जाना है, तो हम बहुत खुश होते हैं। तो ऑल चिल्ड्रन, ऑल का मतलब क्या है, सारे, चिल्ड्रन का मतलब बच्चे, आर का मतलब ह, और हैप्पी का मतलब खुश। तो सारे बच्चे खुश हैं, तो हम यहाँ क्या कहेंगे, करेक्ट, और यहाँ पर लगाएंगे टिक। तो बेटा अब एक और एक्टिविटी है नीचे, इसको और देख लेते हैं। देखिए इधर कुछ games के नाम दे रखे हैं, बैडमिंटन, हॉकी, ये थोड़ा सा क्लियर नज़र नहीं आ रहा, ये आप अपनी बुक में देख लेना।
Badminton, hockey, cricket, carrom, skipping, ये games के नाम है और ये वो चीज़ें हैं जिससे आप लोग इन games को खेलोगे। तो आपको मैंने कल ये एक्सरसाइज भी दी थी और आज दोबारा से फिर मैं आपको करवा रहा हूँ कि बैडमिंटन जिस चीज़ से खेला जाता है वो क्या होती है? रैकेट। ठीक है, ऐसे मैच करना आपने। हॉकी किस चीज़ से खेली जाती है? स्टिक से, इसके साथ मैच करेंगे। क्रिकेट किससे खेला जाता है? क्रिकेट बैट से खेला जाता है, इसके साथ मैच करेंगे। उसके बाद कैरम, कैरम किससे खेला जाता है? कैरम बोर्ड से। और स्किपिंग, रस्सी कूदना किससे होता है? ये हमारे पास रोप है, स्किपिंग रोप, हम इससे स्किपिंग करते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही और इसका जो रिमेनिंग पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक बने रहिएगा और घर पर रहना है, सुरक्षित रहना है। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।